Flexible light weight solar panel. जी हाँ, आज की वीडियो में मैं लेके आया हूँ flexible solar panel. जी यहाँ पे देख पाओगे आप, ये जो solar panel है, जी हाँ ये solar panel है, काफ़ी पतला ये solar panel है, आप देख पाओगे ये flexible solar panel है। ये जो solar panel है इसे हम लोग बोल सकते हैं कि ये लाइट वेट solar panel है। और इसमें जो solar सेल्स लगे हैं आप देख पाओगे यहाँ पे जो टोटल है छः solar सेल्स लगे हैं, solar सेल्स, और इस सभी solar सेल्स को मिला के एक स्मॉल solar panel बना है। यहाँ पे देख पाओगे इसे हम हैंगिंग कर सकते हैं, ये, ये देख पाओ इस तरह से हम इसे कहीं भी किल के ज़रिए वॉल पे लगा सकते हैं, ठीक है, छत पे लगा सकते हैं। अभी दूसरा दिखाता हूँ मैं अलग टाइप का, ये वाइट solar panel है, दो कलर में आते हैं ये flexible solar panel, एक वाइट एक ब्लैक। यहाँ जो वाइट देख रहे हो इसमें solar सेल्स तो यहाँ पे डार्क ब्लू कलर के हैं, बट इस solar panel जो है वो वाइट कलर के हैं। इसके थिकनेस देख पाओगे काफ़ी पतला है। और इसके जो जंक्शन बॉक्स होते हैं वो फ्रंट साइड होते हैं, बाकी पैनल पे क्या होता है बैक साइड में होता है, बट इसमें जो है फ्रंट साइड पे इसके जंक्शन बॉक्स होते हैं। चाहे आप किसी भी solar के solar panel लो आप, तो सबके आपको यहाँ पे जो जंक्शन बॉक्स दिखेंगे वो फ्रंट साइड में ही दिखेंगे। और इसमें जो solar सेल्स लगे मोनोपर्क solar सेल ही इसमें यूज होते हैं। जितने भी आप solar panel देख पा रहे हो यहाँ पे सभी में मोनोपर्क हो रहे हैं, ठीक है। ये पैनल तो नए हैं बट इसमें जो सेल्स हैं वही पुराने टाइप्स के, इसमें सेल्स में कोई बदलाव नहीं किया गया है, सिर्फ solar panel पे बदलाव किया गया है, solar panel के बनावट में बदलाव किया गया है। और यहाँ जो ये फ्लेक्सिबल देख पाओगे, इससे हम एक एंगल दे सकते हैं थर्टी डिग्री तक हाईएस्ट हम इसको मोड़ सकते हैं। यहाँ आप बारकोड देख सकते हो, स्कैन करके आप चाहो तो इसका फुल डिटेल्स भी ले सकते हो। waaree कंपनी का मैं अभी आपको मॉड्यूल दिखा रहा हूँ, solar panel दिखा रहा हूँ। इसमें ऊपर जो ग्लास लगे होते हैं वो ग्लास नहीं है, वो पॉलीमर है, E T P E polymer type है, इसको हम लोग ग्लास बेस्ड पॉलीमर बोल सकते हैं, ठीक है। इस पॉलीमर के यूटिलाइज होने के वजह से क्या है, थोड़ा एफिशिएंसी में फ़र्क पड़ता है। जैसे मोनोपर्क solar panel है उसमें जो एफिशिएंसी आपको अच्छा खासा देखने को मिलता है, बीस बाईस परसेंट मिल जाता है। तो इस solar panel पे भी उतना दावा किया जाता है। यहाँ पे भी इस जो पैनल देख रहे हो इस पे भी दावा किया गया है कि 21.1 परसेंट का यहाँ पे एफिशिएंसी इसमें देखने को मिलेगा, लेकिन ये अप्रॉक्स 19-20 परसेंट तो दे देगा, 21 तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ 19, 18, 19, 20 परसेंट ये एफिशिएंसी देगा। पॉलीमर के वजह से थोड़ा एफिशिएंसी इसका कम होता है। बट यहाँ पे जो आप देख पाओगे नज़दीक से अगर मैं दिखाऊं तो ये ऊपर आपको लगेगा कि बहुत पतले हैं, ये साइज़ में बहुत पतले हैं, काफ़ी वेट में भी कम होते हैं। एक केजी से स्टार्ट हो जाता है, ये पाँच के जी साढ़े पाँच के जी तक आपको अलग-अलग साइज़ में मिल जाएंगे। काफ़ी बड़े वाले लोगे आप, एक सौ चौवालीस solar सेल्स वाले ये वाले, तो इसमें आपको पाँच के जी तक का इसका वेट देखने को मिलेगा। अब ये वाइट वाले काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं मुझे देखने में, जैसे कि यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो solar सेल्स हैं इसमें छः solar सेल्स लगे हैं और solar panel वाइट कलर का है। इसे भी आप हैंगिंग कर सकते हो कहीं भी वॉल पे, किल के ज़रिए आप इसको स्क्रू के ज़रिए टाइट कर सकते हो। और इसमें आप ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ वॉल पे लगाओ, अक्सर जो ये इस तरह के solar panel हैं वो व्हीकल में, कार वगैरह में, गाड़ी वगैरह में अक्सर आपको देखने को मिलेंगे। बहुत सारे शिप में भी देखने को मिलेंगे आपको, क्योंकि वहाँ पे अगर बैटरी को चार्ज करने के लिए या ई रिक्शा में भी बहुत सारा आपको देखने को मिलेगा कि बैटरी वगैरह चार्ज करने के लिए वहाँ पे हम लोग इसका यूटिलाइज़ करते हैं। देखो इसे हम इस तरह मोड़ सकते हैं, बट ये 30 डिग्री तक ही इसको मोड़ना है हाईएस्ट, उससे ज़्यादा मोड़ने पे कंपनी का दावा है कि ये सेल माइक्रो क्रैक हो सकता है solar सेल्स में, इसीलिए हम बहुत ज़्यादा भी नहीं मोड़ते इसे, नहीं तो माइक्रो क्रैक हो जाएगा तो क्या होगा, solar सेल्स जो है वो एनर्जी जनरेट नहीं करेगा। इसलिए यहाँ बारकोड भी देखो आप, बारकोड तो दिया ही है, साथ में यहाँ पे जो एक पैनल है उसमें जितने भी सेल्स हैं वो सभी के जो बस बार है वो नंबर ऑफ बस बार जो है वो बहुत ज़्यादा इसमें दिया गया है। जैसे कि आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में जितने भी पैनल्स आ रहे हैं सब नंबर ऑफ बस बार ज़्यादा दिया गया है। तो यहाँ पे भी देख पाओगे कि आठ दस बस बार आपको देखने को मिलेंगे। ज़्यादा बस बार देने से क्या होता है कि अगर माइक्रो क्रैक भी होगा ना तो फिर माइक्रो क्रैक के वजह से भी solar सेल्स जो है एनर्जी जनरेट करना छोड़ेगा नहीं, क्योंकि नंबर ऑफ बस बार ज़्यादा है। इस वजह से अगर कोई एक दो बस बार टूट गया तो बाकी जो रेस्ट ऑफ बस बार है उसके वजह से इलेक्ट्रिसिटी हमें वापस मिलता रहेगा। इसलिए नंबर ऑफ बस बार बढ़ाने का ये जो कंपनी जो करती है वो इस वजह से करती है ताकि माइक्रो क्रैक के भी वजह से इफ़ेक्ट देखने को ना मिले। अब इसमें कुछ खास चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें जो है करंट और वोल्टेज कितना आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हो, मतलब कितने सीरीज और पैरेलल कर सकते हो। तो आप इसमें 600 वोल्ट मैक्सिमम इसमें आप सीरीज़ में डाल सकते हो, मतलब कि इतने पैनल ही आप इसमें जोड़ सकते हो कि 600 वोल्ट तक हो, उससे ज़्यादा वोल्ट ना हो। ऐसे तो आप जो नॉर्मल पैनल लेते हो ना तो उसमें आपको 1000 वोल्ट तक आसानी से जोड़ सकते हो। इसमें 600 वोल्ट दिया है क्योंकि यहाँ पे जो है इसके क्वालिटी की वजह से इसमें वोल्टेज बहुत कम किया गया है, 600 वोल्ट मैक्सिमम रखा गया है। और एम्पेयर भी, इसका जो एम्पेयर है वो भी आपको इसमें कम रखना होगा। जी हाँ, इसके एम्पेयर भी 20 एम्पेयर मैक्सिमम दिए गए हैं, आपको उतने ही पैरेलल करने हैं कि 20 एम्पेयर से ज़्यादा ना हो सके। अब इसमें जैसे कि बड़े वाले पैनल पे क्या था कि आप बहुत सारा पैरेलल कर लेते थे तब भी इफेक्ट नहीं पड़ता था, मतलब हम पैरेलल कर सकते थे। बट यहाँ पे क्या है, आपको 20 एम्पेयर ही हाईएस्ट पहुँचाना है, उतने एम्पेयर ही होना चाहिए। अब अप्रॉक्स जो एक पैनल का जो एम्पेयर होता है ना वो 5 एम्पेयर के आसपास आपको देखने को मिलेगा, मतलब साढ़े चार से लेके 5 एम्पेयर तक आपको देखने को मिल जाएगा। हम 5 राउंड ऑफ पकड़ते हैं कि 5 एम्पेयर एक solar panel के होंगे, तो कितने पैनल हम जोड़ सकते हैं, तो हम हाईएस्ट 4 solar panel पैरेलल में जोड़ सकते हैं। ठीक है, 4 से ज़्यादा पैनल हम पैरेलल में नहीं जोड़ सकते हैं, क्योंकि उससे ज़्यादा जोड़ेंगे तो क्या होगा, एम्पेयर और बढ़ेगा, तो जो कि हम इस पैनल पे नहीं कर सकते हैं। तो कुछ अच्छा चीज़ भी है इसमें, कुछ अच्छाई भी है और कुछ इसमें बुराई भी है, कुछ ड्रॉबैक भी है इस solar panel पे। हालांकि इसका जो वेट है काफ़ी लाइट वेट है। अक्सर इस पैनल का यूज़ जो है हम व्हीकल वगैरह में करते हैं, गाड़ी वगैरह में करते हैं, तो वहीं पे करना चाहिए। अगर आप घरों में इस्तेमाल करना चाहते हो तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि करूँगा कि आप ये पैनल ना लेके आप मोनोपर्क हाफ कट ले सकते हो, मोनोपर्क ले सकते हो, तो वो सब पैनल ज़्यादा सही रहेगा। ये flexible panel है तो ये आपके लिए अगर बोलूँ तो हाँ सही है, बट इतना भी ये एफिशिएंसी के मामले में और उतना ज़्यादा भी कारगर नहीं है। और एक और ड्रॉबैक मुझे जो लगता है वो ये लगता है कि इसका वारंटी वगैरह जो है वो बाकी पैनल से कम है। जी हाँ, इसका वारंटी आपको मात्र पंद्रह साल देखने को मिलेंगे, चाहे आप कोई भी कंपनी के लो। हालांकि ये जो है दो दो कंपनी अभी इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, तो एक तो वारी कर रही है, दूसरा एक और जो केसोल कंपनी है वो वो मैन्युफैक्चरिंग कर रही है। लेकिन आपको दोनों कंपनी के पैनल पे जो वारंटी मिलेगा वो पंद्रह साल का ही मिलेगा, ठीक है। तो बाकी पैनल पे जैसे कि आप लेते हो तो पच्चीस साल का वारंटी आपको मिल जाता है, पर यहाँ पे आपको पंद्रह साल का ही वारंटी देखने को मिलेगा, ठीक है। ये इसका ड्रॉबैक है, जो दो तीन ड्रॉबैक है सबसे ज़्यादा मुझे लगा तो मैंने आपसे शेयर किया, ठीक है। और इसका जो लाइफ है, लाइफ भी इसका बहुत लंबा नहीं है, क्योंकि इस पर जो पॉलीमर यूज़ हुआ है ना, तो हालांकि ग्लास बेस्ड है बट पॉलीमर जो हुआ है तो कहीं ना कहीं वो घिस जाता है। अब वो घिसेगा तो क्या होगा, उसमें जो ट्रांसपेरेंसी नहीं रह पाएगा, अंदर तक जो है एनर्जी नहीं जा पाएगा, फोटोन रेज नहीं जा पाएगा, तो क्या होगा, वो एनर्जी देना बंद कर देगा, कम कर देगा। इस वजह से इसका लाइफ जो है लंबा नहीं ये दिया गया है ऊपर से भी, कंपनी के साइड से भी, और आप खुद ये सोच सकते हो कि ये लंबा नहीं चलने वाला है, ठीक है। काफ़ी लंबा नहीं चलेगा, मतलब पंद्रह साल फिर भी ठीक है, बट उससे ज़्यादा लंबा ये नहीं चलेगा। रही बात प्राइस की, तो मैं प्राइस आपको बता दूं कि ये जो है इसका ईच वाट अगर बात करें तो साठ रुपये के आसपास आपको पड़ने वाला है। जी हाँ, साठ रुपये पर वाट, ईच वाट के हिसाब से आपको इसका कॉस्ट जो है वो पड़ने वाला है। जैसे कि नॉर्मली पैनल आप लेते हो तो उसमें क्या होता है, आ, आपको रुपया जो देना पड़ता है काफ़ी कम देना पड़ता है, अठारह बीस उन्नीस बीस रुपये देना पड़ता है पर वाट के हिसाब से। तो यहाँ पे तीन गुना, ऑब्वियस सी बात है, यहाँ तीन गुना आपको कॉस्ट देना पड़ रहा है इस flexible solar panel के लिए। तो आप देख लो आपको कौन से solar panel लेना है। तो अभी तक जो भी चीज़ था इस solar panel के बारे में मैं आपसे शेयर किया, ठीक है। अभी भी कुछ आपका डाउट एंड क्वेरी है तो देन आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।